अध्याय चार, खनिज संसाधन और औद्योगिकरण। खनिज विज्ञान में हम प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाले अजैविक ठोस रवेदार यौगिक या तत्व को खनिज मानते हैं। भूगोल में प्रायः वे सभी चीज़ें जो प्राकृतिक हो और हमें खनन द्वारा प्राप्त हो, उन्हें हम खनिज मानते हैं। इनमें पत्थर, विशिष्ट प्रकार की मिट्टियाँ, रेत, कोयला, धातु, अयस्क, अन्य अयस्क, हीरा जैसे कीमती पत्थर, खनिज तेल और प्राकृतिक गैस शामिल हैं। अंततः हम कह सकते हैं कि भूगोल की दृष्टि से जो वस्तुएँ प्राकृतिक रूप में ज़मीन के अंदर से खनन द्वारा प्राप्त की जाती हैं, उन्हें हम खनिज कहते हैं। खनिज संपदा भूगर्भीय प्रक्रियाओं से निर्मित होती है। खनिज किसके हैं? किसी गाँव के नीचे गहराई में चूना पत्थर का भंडार पता चला तो वह चूना पत्थर किसका होगा? ज़मीन के मालिक का, पूरे गाँव वालों का, पूरे राज्य का या पूरे देश का? अलग अलग देशों में इसके संबंध में अलग अलग कानून है। ब्रिटेन, संयुक्त राज्य अमेरिका, वह ज़मीन के मालिक का होगा। जर्मनी, वह केंद्र सरकार का होगा। भारत, इस संबंध में माना गया है कि ज़मीन की गहराई में जो भी खनिज मिले वह पूरे देश का होगा। उसके उपयोग संबंधी नियम कानून राज्य सरकार को बनाना होगा। खनिज नीति। भारत में खनिज संपदा के उपयोग से संबंधित नीतियाँ हमारे विकास और औद्योगिकरण की नीति के विकास के साथ साथ बदलती रही हैं। खनन नीति के निर्माण के तहत कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं पर विचार करना होता है। पहला पक्ष है राष्ट्रीय विकास और औद्योगिकरण में खनिजों की भूमिका। अब सरकार मुख्य रूप से तीन कार्य करती है। पहला, खनिज संपदा के बारे में वैज्ञानिक जानकारी एकत्र करना और बांटना। दूसरा, खनन उद्योग को विनियमित या रेगुलेट करना। तीसरा, खनन से शुल्क या कर वसूल करना। खनन प्रक्रिया। भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण विभाग तथा उस देश या राज्य का खनन विभाग सर्वेक्षण के माध्यम से जानकारी जुटाने का काम करते हैं। केंद्रीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण विभाग की रिपोर्ट के माध्यम से सरकार ऐसे खनिज निक्षेपित भूमियों की नीलामी करती है। प्रक्रिया के अनुसार जिसे भी ठेका या लीज मिलता है, उसे उस भूमि पर संबंधित खनिज के उत्खनन का अधिकार होता है। कुछ महत्वपूर्ण खनिज और उनके प्रयोग। विश्व में तीन हज़ार से भी अधिक खनिज पाए जाते हैं। ये सभी खनिज हमारे जीवन में बहुत महत्वपूर्ण हैं। भारत में खान एवं खनिज विकास विनिमय एक्ट उन्नीस के अनुसार खनिजों को चार वर्गों में रखा गया है। पहला, परमाणु खनिज, यूरेनियम, थोरियम। दूसरा, ऊर्जा खनिज, कोयला, खनिज तेल व प्राकृतिक गैस। तीसरा, धात्विक खनिज, लौह अयस्क, बॉक्साइट, क्रोमाइट, मैग्नीज, तांबा, सोना, चांदी इत्यादि।
चौथा, गौण या आधात्विक खनिज। भवन निर्माण कार्य में आने वाले खनिज जैसे ग्रेनाइट, हीरा, संगमरमर, चूना पत्थर, कंकड़, बालू, इमारती पत्थर। खनिजों के गुणधर्म एवं संरचना के आधार पर खनिजों को दो वर्गों में बांटा जाता है, धात्विक खनिज और अधात्विक खनिज। धात्विक खनिज को भी दो उपवर्गों में बांटा जाता है। ऐसे खनिज जिसमें लौह अंश होता है, जैसे लौह अयस्क, मैंगनीज, क्रोमाइट, पाइराइट, टंगस्टन, निकिल और कोबाल्ट। दूसरा ऐसे खनिज जिसमें लौह अंश नहीं होता, जैसे सोना, चांदी, तांबा, सीसा, बॉक्साइट, टिन, मैग्नीशियम। अधात्विक खनिज में धातुएँ नहीं होती हैं, जैसे चूना पत्थर, अभ्रक, जिप्सम आदि। खनिजों का वितरण। भारत के प्रमुख खनिज संसाधन हैं लौह अयस्क, कोयला, क्रोमाइट, मैंगनीज, टंगस्टन, बॉक्साइट, तांबा, सीसा, पेट्रोलियम, यूरेनियम आदि। लौह अयस्क। लौह अयस्क से कच्चा लोहा तथा कई प्रकार के इस्पात तैयार किए जाते हैं। यह कहने में अतिशयोक्ति नहीं होगी कि आधुनिक विकास का आधार लोहा है। आप खुद अनुमान लगा सकते हैं कि आधुनिक जीवन, कृषि, औद्योगिक उत्पादन, निर्माण और यातायात में लोहा और इस्पात का कहाँ-कहाँ और कितनी मात्रा में उपयोग होता है। इसी कारण कच्चे लोहे का उत्पादन अन्य धातुओं के उत्पादन से भी अधिक होता है। इसकी विशेषता होती है कि इसमें अन्य धातुओं को मिलाकर इसकी मजबूती और कड़ेपन को घटाया बढ़ाया जा सकता है। लौह अयस्क शुद्ध रूप में नहीं पाया जाता। चट्टानों में लोहे के अतिरिक्त अन्य खनिज भी मिलते हैं, जैसे गंधक, फास्फोरस, एल्यूमिना, चूना, मैग्नीशियम, सिलिका, टिटेनियम आदि। इसे लौह अयस्क कहते हैं। रासायनिक प्रक्रिया के द्वारा लोहे को इनसे अलग किया जाता है। धातु की मात्रा के अनुसार लौह अयस्क को चार प्रकार में बांटा जाता है। हेमेटाइट, इसमें 70 प्रतिशत लोहा होता है। मैग्नेटाइट सत्तर दशमलव चार प्रतिशत, लाइमोनाइट उनसठ दशमलव छः तीन प्रतिशत तथा सिडेराइट अड़तालीस दशमलव दो प्रतिशत। भारत में अधिकांश भंडार हेमेटाइट और मैग्नेटाइट का है। भारत में लौह अयस्क का अनुमानित भंडार 1 अप्रैल 2010 में 1788 करोड़ टन था। हेमेटाइट अयस्क प्रमुखतः प्रायद्वीपीय पठार में पाया जाता है। उच्च कोटि के हेमेटाइट अयस्क के लिए छत्तीसगढ़ का बैलाडीला क्षेत्र, कर्नाटक का बेल्लारी होसपेट क्षेत्र तथा झारखंड ओडिशा का सिंहभूमि सुंदरवन क्षेत्र प्रमुख है। मैग्नेटाइट किस्म का अयस्क कर्नाटक, गोवा, केरल, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, राजस्थान और झारखंड में है। झारखंड और ओडिशा के लौह अयस्क के भंडार आर्थिक दृष्टि से महत्वपूर्ण है तथा देश में लोहा व इस्पात कारखानों की स्थिति निर्धारण पर इनका निर्णायक प्रभाव पड़ा है। छत्तीसगढ़ में छब्बीस छिहत्तर मिलियन टन लौह अयस्क के भंडार हैं, जो देश का लगभग अठारह दशमलव छह सात प्रतिशत है। देश में लौह अयस्क उत्पादन में छत्तीसगढ़ तीसरे स्थान पर है। राज्य का उच्च कोटि का लौह अयस्क भंडार बैलाडीला को माना जाता है। दंतेवाड़ा, दुर्ग, कांकेर तथा राजनांदगांव में लौह अयस्क संचित है। मैग्नीज। मैग्नीज का प्रमुख उपयोग लौह इस्पात उद्योग में किया जाता है, जहां उसे लोहे के साथ मिलाकर इस्पात तैयार किया जाता है। इस्पात में 12 से 14 प्रतिशत मैग्नीज होता है। लगभग सारे मैग्नीज का उपयोग लोहा इस्पात उद्योग में ही किया जाता है। मैग्नीज युक्त इस्पात अधिक मजबूत, कठोर और घर्षण सहने की क्षमता वाला होता है। मैग्नीज इस्पात का उपयोग क्रशर जैसी मशीन बनाने में होता है। क्रशर से चट्टान पीसकर अलग-अलग आकार में गिट्टी बनाया जाता है। इसके अलावा मैग्नीज का प्रमुख उपयोग कांच तथा मिट्टी के बर्तन, प्लास्टिक, फर्श के टाइल्स, ग्लास, वार्निश तथा शुष्क बैटरी सेल बनाने में किया जाता है। भारत में मैग्नीज अयस्क का कुल अनुमानित भंडार 1 अप्रैल 2010 में तिरालीस करोड़ टन है। सर्वाधिक मैग्नीज भंडार ओडिशा, कर्नाटक और मध्य प्रदेश में है। छत्तीसगढ़ के बिलासपुर जिले में 516.66 मिलियन टन उच्च कोटि के मैग्नीज अयस्क के भंडार हैं। इसके अलावा मुलमुला, सेमरा, कोलिहाटोला में मैग्नीज अयस्क के जमाव हैं।